Hello friends and welcome again to my channel phi जैसा कि आपको पता है, हम लोग vibrational रोटेशन spectra जो है आजकल वो स्टडी कर रहे हैं। इसमें ये है हमारा lecture नंबर फोर, ठीक है। lecture नंबर फोर में हम लोग क्या स्टडी करेंगे? हम लोग स्टडी करेंगे vibrational frequency, vibrational frequency and force constant of anharmonic oscillator. ठीक है। देखिए, हार्मोनिक ऑसिलेटर पहले हमने स्टडी किया molecule as a harmonic oscillator. जो लास्ट lecture था उसमें molecule as Anharmonic oscillator हमने स्टडी किया था, ठीक है। उसके एनर्जी लेवल्स हमने देखे, थोड़े से अलग थे, थोड़े उनके बीच में जो स्पेसिंग थी वो आहिस्ता आहिस्ता जो है वो डिक्रीज करती जा रही थी। तो आज हम अगर Anharmonic Oscillator है उस केस में अगर हमें force constant निकालना हो या frequency निकालनी हो तो वो कैसे निकालें, उसका तो कोई पर्टिकुलर फार्मूला हमारे पास था नहीं, ठीक है। जैसे अगर हम देखें for harmonic oscillator, for harmonic oscillator जो हमारे पास frequency आ रही थी ऑसिलेशन की वो ये आती थी हमारे पास two pi under root K upon mu, और म्यू क्या है, म्यू कहते हैं हम रिड्यूस मास, ठीक है। ये था हमारे पास अब तक, है ना। और ये तो क्लासिकल ऑसिलेटर है, सिंपल हार्मोनिक मोशन है इसमें, और सिंपल हार्मोनिक मोशन में हमें पता है यही frequency ऑफ ऑसिलेशन होती है, जिसमें के क्या है, के है इसमें force constant, है ना। और अगर यहाँ पे हम ओमेगा की फॉर्म में अगर हम लिखें तो ओमेगा जो है वो होता है हमारे पास न्यू ऑसिलेशन बाय सी, ठीक है, जिसको क्या कहते हैं vibrational constant, ठीक है। इस तरीके से हमारे पास अगर हम हार्मोनिक ऑसिलेटर की बात करें तो इस तरीके के हमारे पास जिसको कहते हैं frequency ऑफ ऑसिलेशन और वेव नंबर आ जाता है, ठीक है। अब अगर हम Anharmonic Oscillator की बात करें, अगर हम Anharmonic Oscillator की बात करें तो हमारे पास सिचुएशन जो है वो थोड़ी सी डिफरेंट है, ठीक है। क्या सिचुएशन है कि जैसे जैसे हम, अ, जो, अ, हायर से हायर क्वांटम नंबर पे चले जाते हैं, ठीक है, जैसे जैसे ये vibrational क्वांटम नंबर है ये इंक्रीज होता है, जैसे जैसे vibrational क्वांटम नंबर इंक्रीज होता है वैसे वैसे जो है वो, अ, जिसको कहते हैं क्लासिक जो frequency है वो कम होती जाती है, ठीक है, frequency कम होती जाती है, ठीक है। हम देखते हैं वो कम होती है तो कैसे होती है, ठीक है। अब देखिए, अगर हमें, अगर हम एनर्जी लेवल देखें इसके, ठीक है, मान लीजिए ये हम आपके पास एक, ये आपके पास पोटेंशियल है उसका, ठीक है। यहाँ पे मैं अलग-अलग एनर्जी लेवल बना देता हूँ। जैसे मान लीजिए ये जीरोथ एनर्जी लेवल है, ठीक है, ये फर्स्ट एनर्जी लेवल है, ठीक है। ऐसे हम कहीं ऊपर, बड़े ऊपर कहीं पे देखते हैं हम, एनर्जी लेवल आ गया, ठीक है, दे वी माइनस वन, फिर किसी को हमने वी मान लिया, ठीक है, फिर अगर ये वी है तो ये आगे वाला क्या होगा, वी प्लस वन, ठीक है, एंड सो ऑन, और आगे इससे आगे क्या होगा, वी प्लस टू, सॉरी, अ, मैं थोड़ा <laughs> डिसोसिएशन वाली जगह ही पहुंच गया, ठीक है। तो ऐसे ऐसे एनर्जी लेवल जो है वो आगे आगे इंक्रीज होते जाएंगे, ठीक है। अब इस केस में अगर हमने निकालना हो ऑसिलेशन वाली frequency, तो वो बेसिकली किसका फंक्शन आएगा, इस वी का फंक्शन आएगा, जो कि vibrational क्वांटम नंबर है। हार्मोनिक ऑसिलेटर के केस में नहीं आया था, लेकिन इसमें जो है वो वी के ऊपर भी डिपेंड करेगा, ठीक है। और किसके बराबर होगा, सी और साथ में डेल्टा जी वी। अब ये जी वी है क्या, ठीक है, और डेल्टा जी वी कैसे लिख रहे हैं हम। देखिए जो हमारे पास जी वी था, ठीक है, उसको हम कैसे लिख सकते थे, omega E V plus one by two minus omega E X E V plus one by two का होल स्क्वायर। ये तो ये आ गया हमारे पास, लेकिन हमने लिखा है डेल्टा जी, ठीक है। तो डेल्टा जी कैसे डिफाइन करते हैं यहाँ पे, इसको इक्वेशन नंबर वन लिख देता हूँ, इसको इक्वेशन नंबर टू लिख देता हूँ। अब इसको कैसे डिफाइन करते हैं हम, यहाँ पे लिख देते हैं, याद रखना ये न्यू है और ये वी है, ठीक है, vibrational क्वांटम नंबर।
ओके जी, तो इसको हम लिख सकते हैं जैसे ऊपर लिखा सी, सी तो है ही है, और डेल्टा जी, तो डेल्टा जी को कैसे लिखेंगे, delta G V plus one by two plus delta G V minus one by two और डिवाइड बाय टू। अब ये G minus one by two है क्या ये, ठीक है। हम क्या करते हैं, अगर हम इन दोनों लेवल्स के बीच की स्पेसिंग देखें, ठीक है, तो वो आती है हमारे पास, उसको बोलते हैं हम delta G V minus one by two. और अगर वी और वी प्लस वन की देखते हैं तो वो आता है delta G into V plus one by two. तो ये स्पेसिंग है, इन दोनों की एवरेज ली बेसिकली हमने, ठीक है, इन दोनों की एवरेज ली। तो जब हम इन दोनों की एवरेज लेंगे तो इसमें वैल्यू पुट कर देते हैं, ठीक है। ये क्या आएगी, इन दोनों की स्पेसिंग और यही फॉर्मूला पुट कर देना हमने, ठीक है। इसको लिखते हैं वन बाय टू सी, ठीक है, और अंदर क्या आ गया, G of V plus one minus G of V, यही है ना, plus G of V minus G of V minus one, ठीक है जी, ये आ गया। और इसको अगर हम सॉल्व कर लें तो हमारे पास आ जाएगा half of C into G V plus one minus G V minus one, ठीक है। अब देखिए हमारे पास ये जी वी है, यहाँ वी की जगह अगर हम वी प्लस वन पुट कर लें तो ये, ये वाला फॉर्मूला, मतलब यहाँ पे पुट करके तो ये सॉल्व हो जाएगा, और v माइनस वन पुट करेंगे तो ये सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। तो इसको मैं दोबारा इस तरफ लिख लेता हूँ, ठीक है। तो हमारे पास था new oscillation which is the function of v is equal to C delta G V, ठीक है, और सी इंटू, अब हमने उसकी वैल्यू पुट करनी है, ठीक है, सी बाई टू सॉरी, ठीक है, ये सी बाई टू आर था और यहाँ पे G V plus one minus G V minus one, ठीक है। अब जब इसकी वैल्यू पुट करेंगे तो आएगा क्या, ऐसा आएगा हमारे पास ओमेगा ई, ये आ जाएगा V plus three by two minus omega E X E V plus three by two का होल स्क्वायर। ये तो एक बन गया हमारे पास, ठीक है, जब जी की वी प्लस वन पुट करेंगे उस फॉर्मूले में, ठीक है, और साथ में आ जाएगा minus omega E V minus one by two minus omega E X E V minus one by two का होल स्क्वायर और ये ब्रैकेट क्लोज। इसको हमने सॉल्व करना है, सारी वैल्यू कर कुर के जो भी करके जो सॉल्व करके आएगा मैं वो डायरेक्ट लिख रहा हूँ, वो आ जाएगा आपके पास सी, ठीक है। आप करके चेक कर सकते हैं, ऐसे वीडियो लेंथी हो जाएगा, ठीक है। ये छोटा सा अलजेब्रा जो आप कर सकते हो इजीली। या omega E omega E X E minus two omega E X E V, और ये क्या है, ये आपकी frequency ऑफ ऑसिलेशन। अब जनरल फार्मूला तो Anharmonic Oscillator के लिए ये आ रहा है, ठीक है। और आप देख सकते हैं that new oscillation is the function of V. अब देखिए जैसे जैसे v बढ़ेगा ये वाला फैक्टर बढ़ेगा और ये फैक्टर इस फैक्टर से कुछ ना कुछ माइनस हो रहा है, इसका मतलब जैसे जैसे v बढ़ेगा, as v increases new oscillation decreases, ठीक है। ये पहले भी बताया भी हमने, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, यहाँ पे एक चीज लेट करते हैं, ठीक है। Let there is a hypothetical state, एक हाइपोथेटिकल स्टेट है जिसमें v is equal to minus one by two होती नहीं है ऐसी कोई स्टेट, हमें पता है lowest energy state v is equal to one होती है और वहां पे भी कुछ ना कुछ एनर्जी होती है, ठीक है, जिसको जीरो पॉइंट एनर्जी कहते हैं, है ना। तो ये मान लेते हैं अगर हम माइनस वी बाई टू एक हाइपोथेटिकल स्टेट है, कहाँ पे ये, इसको यहाँ पे मान लो, मान लो ये जीरो स्टेट थी, ये आ गई कितनी, माइनस वन बाई टू, ये वाली स्टेट जीरो से भी नीचे, ठीक है। जीरो के पास कुछ ना कुछ एनर्जी है इसलिए मैंने इसको यहाँ बनाया हुआ है, ठीक है। इसकी वैल्यू अगर मैं यहाँ पे पुट करूं, इसकी वैल्यू अगर यहाँ पे पुट करूं क्या बनेगा, new oscillation is equal to C omega E minus omega E X E minus two omega E X E into minus one by two, है ना। वी की जगह माइनस वन बाई टू, ये टू से टू कैंसिल, ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और इससे कैंसिल हो जाएगा, तो new oscillation is equal to क्या बन गया, सी इंटू ओमेगा ई, ठीक है। तो क्या कर सकते हैं, इसको, इसको डिफाइन कर सकते हैं अपने तरीके से। वो कैसे, देखिए <clears throat> इसमें, ठीक है, इसमें मैं ऐसे लिख देता हूँ, the anharmonic oscillator would have Classical frequency of C omega E for an infinitesimal small amplitude, ठीक है। हमारे पास अगर एम्पलीट्यूड बड़ा ही कम है, देख रहे हो आप एम्पलीट्यूड बड़ा कम है वहां पे, है ना। अगर हमारे पास एम्पलीट्यूड बहुत ही कम है, ठीक है, तो जो Anharmonic, Anharmonic Oscillator है उसकी जो क्लासिकल Frequency है वो ये आएगी, ठीक है, that is in the imaginary state, कौन सी स्टेट में, v is equal to minus one by two, ठीक है, और कर्व के बिल्कुल बॉटम पे होगी, ठीक है। अब हमारे पास मतलब ये तो देखिए एक ना हाइपोथेटिकल स्टेट कोई हो नहीं सकती, ठीक है, तो हमने खुद से मान ली, और वहाँ पे अगर हाइपोथेटिकल स्टेट है तो हम बोल सकते हैं कि जो ओमेगा ही है वो रिप्रेजेंट करती है वाइब्रेशनल Frequency, ठीक है, वेव नंबर में, जो कि किसी Anharmonic Oscillator के पास हो सकती है अगर वो इस स्टेट में है, ठीक है। तो Anharmonic Oscillator के पास सेम जैसी क्लासिकल Frequency वैसी ही Frequency होगी अगर हम माने कि वो v is equal to minus one by two वाली स्टेट में, ठीक है। तो ये बड़ा इजी है। तो ये आ गया nu oscillation is equal to C omega E, और ये किसके बराबर आ जाएगा, फिर हम उसको किसके बराबर लिख सकते हैं, ये जो ई लगा रखा है बेटा ये इसलिए लगा रखा है ताकि, अ, Anharmonic के लिए, ठीक है। इसको अगर हम सॉल्व करें तो यहाँ से force constant कितना आएगा, फोर पाई स्क्वायर, ठीक है, स्क्वेयरिंग करेंगे बोथ साइड, और म्यू और सी स्क्वायर और ओमेगा ई स्क्वायर। तो इस फॉर्मूले से आप क्या निकाल सकते हो, इस फॉर्मूले से आप force constant निकाल सकते हो और इससे frequency of oscillation निकाल सकते हो, ठीक है। तो आज के लेक्चर में इतना ही, ठीक है। तो अगले लेक्चर में हम लोग आइसोटोपिक इफेक्ट जो है वाइब्रेशन लेवल का वो स्टडी करेंगे, तीन चार दिन या मे बी नेक्स्ट वीक मैं वो लेक्चर डाल दूंगा इसमें, ठीक है। तो मिलते हैं अगले लेक्चर में। अगर आपके कोई भी, अ, कुछ भी क्वेश्चन होगा तो आप मेरे से पूछ सकते हो, ठीक है, कमेंट करके। अ, यहाँ पे मैं लिखता हूँ तो काफ़ी गलतियाँ भी हो सकती हैं मेरे से, तो अगर कोई गलती होगी तो प्लीज़ सॉरी और मेरे को ज़रूर बताइए, ठीक है। बाकी, अ, थैंक यू।